और दोस्तों एक और question सबके मंद में चल रहा है यार कि Redmi Note 7 Pro को हम purchase कर लें या फिर Realme 3 Pro का wait करें तो मैं यार definitely कहना चाहूँगा कि Redmi Note 7 Pro आप ले लो दोस्तों बहुत बहुत स्वागे था आपका अपने YouTube चैनल स्वाइगन टेक पर अज में बात करने वाले हैं Realme 3 Pro के बारे में जी हाँ Realme 3 के launch के साथ ही confirm कर दिया था कि Realme 3 Pro जो है वो आपको देखने को मिलने वाला है April के अंदर और यहाँ पर सीधे सीधे उनने टार्गेट किया था Redmi Note 7 Pro को यानि कि वो आपको इससे बहतर फोन देने का दावा करते हैं तो आज के इस वीडियो में दोस्तों कुछ स्पेसिविकेशन जो है वो almost confirm होकर बाहर आई है साथ के साथ दोस्तों मैंने Realme के हर एक डिवाइस की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू जो है किया है चाहे वो Realme 1 हो, 2 हो, 2 प्रो हो, Realme U1 हो, Realme C1 हो या फिर Realme 3 हो सभी के वीडियो अन्बॉक्सिंग के आपको चैनल पर मिल जाएंगे दिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मैं दे दूँगा दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों की जो उमीदे हैं उनके बारे में भी बात करेंगे ऐसा निया यहर मैं अपनी अपनी गादूँगा है वो देखने को मिलेगी और what is doing 7 in Realme 3 Pro कुछ ऐसा भी करके दिखाया गया भाई तो इस 7 का मतलब भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम देखने है Realme की लाइन आप कोई भी स्मार्टफोन उठाकर देख लीजिए चाहिए वो Realme 1, 2, 2 Pro हो Realme U1, C1 या Realme 3 हो कहीं पर भी आपको fast charging का support देखने को नहीं मिलता तो definitely आपको इस phone के अंदर type C और fast charging दोनों देखने को मिलेगी क्योंकि उन्होंने launch event में भी directly target किया Redmi Note 7 Pro को और wait करने के लिए बोला है वाई तो यानि कि वो इसे बहतर specs आपको देने वाले हैं ऐसा उनका दावा है तो definitely आपको यहाँ पर fast charging type C देखने को मिलने वाला है उसके लावा बात कर लेता हूँ दूसरी चीज़ की तो यहाँ पर design build quality आपको Realme 3 Pro में बिल्कुल change देखने को मिलेगी जी हाँ हाला कि आपको जो camera setup है वो vertical में ही मिलेगा और जैसे कि आपको Realme 3 में मिलता है लेकिन उसके अलावा कर मैं बात करता हूँ back panel की तो इस पर आपको polycarbonate नहीं देखने को मिलेगा first time आपको Realme के device में glass panel और metal का combination जो है वो देखने को मिल सकता है तो design और build quality भी आपको काफी शांदार जो है वो मिलने वाली है उसके बाद दो बात कर लेते हैं इस phone में processor जो है वो कौन सा हो सकता है तो यहाँ पर जैसे की पीजर में दिखाया भी यह था कि speed को लेकर जो है वो बता रहे है speed awakens जी हाँ speed को जादा टार्गेट कर रहे हैं तो मैं आपको बता तो कि यहाँ पर 90% chances आपको snapdragon 710 ही देखने को मिलेगा जी हाँ जो भी 10 nanometer का processor है 2.2 GHz पर काम करता है अब speed का मतलब यहाँ पर इन्हों ने इसलिए किया है कि इस दो snapdragon 675 है वो 2 GHz पर clock करता है अब देखे तो n2 benchmarks जो है वो snapdragon 675 के जादा आ रहे हैं भाई उसका reason यह है क्योंकि वो latest processor है cryo 460 पर based है और वहाँ पर cortex A76 का use किया गया है यह जो की latest technology है और अगर मैं बात कर लेता हूँ 710 की तो actually वो जो है वो cortex A75 पर based है cryo 360 पर इसलिए जो है benchmarking scores जो है वो उसका जादा आ रहा है तो यहाँ पर दोनों ही processor real life में आपको काफी फरक देखने को नहीं मिलेगा दोनों almost आपको एक जूसरी को टक कर देते हुए दिखाई देंगे उसके लब दूस्तों काफी लोग यह भी कह रहे है कि Helio P90 भी इसके अंदर देखने को मिल सकता है लेकिन उसके chances काफी कम है हो सकता है वो आपको Realme U2 में देखने को मिल सकता है बग्या आपको क्या लगता है आप पोल में मिलेको जूरू बताना उपर आपको तीन processor दिखाई देंगे जो आपको Snapdragon 675 तो नहीं मिलेगा सब के बस की बात नहीं होती है तो यहाँ पर आपको most probably Snapdragon 710 देखने को मिलने वाला है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको Color OS 6 देखने को मिलेगा Android Pie आपको out of the box देखने को मिलेगा यहाँ पर यहाँ पर स्टोरेज UFS 2.1 हो सकती है इसके भी बहुत जादा चांसिस है उसके लगा दोस्तों बात कर लेता हूं इस फोन की डिस्प्ले की जी हाँ अब यहाँ पर काफे लोग कह रहे हैं कि भाई पंच होल आएगा पंच होल आएगा भाई कहां 15,000 में आप पंच होल मांग रहे हो पंच होल के चांसिस दिल्कुल कम है मैं आपको बता जैता हूं हो सकता है यहाँ पर आपको Super AMOLED पैनल जुरूर मिल सकता है क्योंकि जो इनका मतलब भाई चारा है ओपो के साथ यहाँ वो एक्चुली में ओफिशली तो नहीं है लेकिन अनोफिशली बिल्कुल है ओपो के वन ने 17,000 में दिया है तो डेफिनिटली आपको Super AMOLED पैनल देखने को मिल सकता है लेकिन पंच होल जो है वो आपको अगर आप पंच होल डिस्प्ले 15,000 के अंतर देखने को देखना चाहते है तो आपको 2019 के लास तक का वीट करना होगा वहाँ पर आकर शायद आपको पंच होल डिस्प्ले 15,000 के असपास देखने को मिल जाए उपर आपको एक और पॉल मिल जाएगा तो आपको कह लगता है यहाँ पर आपको punch hole मिलेगा या पर आपको normal IPS मिलेगा या फिर आपको यहाँ पर super emolet panel जो है वो देखने को मिलेगा तो हो सकता है कि यहाँ पर आपको 24 ये 25 megapixel का camera जो है फ्रेंट में देखने को मिलतकता है तो बखी आप मुझे comment section में बताइए कि आपको realme 3 pro से क्या expectation है camera की recording आपको पीछे की तरफ dual camera मिलेगा ये triple camera देखने को मिलेगा उपर पॉल में मुझे जरूरू बताना उसके लावा बात कर लेते हैं दोस्तो बैटरी की तो यहाँ पर आपको 4230 mh की बैटरी देखने को मिलेगी ये काफी अच्छी चीज़ है जी हाँ almost confirm है ये आपको 4000 प्लस ही बैटरी जो है वो देखने को मिलेगी अब लावा दोस्तो बात कर लेते हैं प्राइस पॉइंट की तो यहाँ पर जैसा की एक इंटर्वी में मालसेट ने ये भी का था कि हमारा प्रोड़क्ट हो सकता है कि 1000 रुपे जादा आ जाए किसी ब्रांड से user experience को बहतर करने के लिए हम प्राइस से compromise नहीं करेंगे तो definitely आपको जो इसका base variant है वो हो सकता है कि 15,000 का देखने को मिले और जो 6GB बाला मोडल है वो 17,000 का जो 8GB रहम है वो शायद आपको 19,000 रुपे का देखने को मिल सकता है तो ये एक expected price है Realme 3 Pro का अब launch date की बात कर लेते हैं तो rumors निकल कर आ रहे हैं कि second week में April के आपको ये phone देखने को मिल सकता है और दूसर एक और question सब के मन में चल रहा है यार के Redmi Note 7 Pro को हम purchase कर लें या फिर Realme 3 Pro का wait करें तो मैं यार definitely कहना चाहूँगा के Redmi Note 7 Pro आप ले लो अगर आप wait नहीं कर सकते एक से डेड़ महीने का तो आपको मतलब यार 14,000 रुपीज जो है spend करके आपको ऐसा नहीं रगेगा य Realme 3 Pro जो है यार वाक्य में बहुत जबर्दस टकर देगा मतलब यार 19,000 का ही फरक होने वाला है Realme 3 Pro कहीं ना कहीं आपको मतलब थोड़ा सा एज लेता दिखाई देगा उसका advantage उनके पास है क्योंकि उनको Redmi Note 7 Pro की specifications पता है और वो उसके हिसाब से अपना product जो है वो improve कर सकते ह तो यह एक advantage है Realme 3 Pro के साथ तो मेरा recommendation तो यह है कि आप wait कीजिए लेकिन अगर आपके पास time नहीं है आप wait नहीं कर सकते तो यह आपकी मर्जी है तो दोस्तों यह थी सारी जानकर Realme 3 Pro की जो अभी तक हामें मिली थी और जो मेरी उमीदे है Realme 3 Pro से और मैंने काफी सवाल आप लोगों से भी पूछे हैं कि आपकी क्या उमीदे है Realme 3 Pro से दोस्तों उमीद करता हूँ वीडियो आपको थोड़ी सी मज़दार लगी थोड़ी helpful लगी होगी अगर थोड़ी सी helpful लगी है तो इस वीडियो को like और share कर दीजिए चैनल को subscribe करना मत पूलना मैं मिलता हूँ आप